जय श्री राम दोस्तों। दोस्तों आज मैं ग्राफ का एक डिज़ाइन लेकर आई हूँ। बहुत सुंदर ये sweater ka design है। इस ग्राफ का डिज़ाइन से आप छोटे बच्चे के लिए, छोटे बच्चे की लड़की या लड़का कोई के लिए और कार्डिगन भी बना सकती हैं। आप ये डिज़ाइन जेंट्स के हाफ sweater, फुल sweater में भी डाल सकती हैं। आपको जैसा लगे आप दो कलर से ये बना सकती हैं या Malticolour में भी आप ये बना सकती हैं। आपके पास थोड़ा थोड़ा अगर ज़्यादा बचा हुआ ऊन है तो उसे आप ये बना सकती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं ग्राफ का डिज़ाइन। बहुत सुंदर और सिंपल सा ये ग्राफ का डिज़ाइन है। चलिए शुरू करते हैं। मैंने ये छोटा बच्चे के लिए sweater बनाई हूँ, उसी पर आपको ये ग्राफ का पैटर्न बता रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने के लिए मैंने यहाँ पर देखिए पहले रेड कलर जोड़ रखी हूँ। अब यहाँ से शुरू करूँगी। पहले मैंने ये पल्ला फंदा उतार लेती हूँ और यहाँ पर मैंने पांच फंदे बुनती हूँ। पांच फंदे इस कलर से पहले बना रही हूँ। इसके बाद मैंने यहाँ से कलर चेंज करूँगी, इस कलर से तीन फंदे बनाऊँगी, फिर इस कलर से पांच फंदे बनाऊँगी। एक कलर से पांच फंदे बनाना है और एक कलर से तीन फंदे बनाना है। इससे पांच फंदे बनाना है और अब इससे तीन फंदे बनाना है। ऐसे ही सारे फंदों में रिपीट करते जाना है। पांच फंदे और तीन फंदे बुनते हुए रिपीट कर लेते हैं। ये देखिए मैंने ये पांच फंदे बुनते हुए सारे फंदे को कंप्लीट कर ली हूँ। ये पांच फंदे और ये तीन फंदे। अब उल्टा साइड से बनाते हैं। उल्टा साइड से बनाने के लिए ये मैंने आगे वाले फंदे को उतार लेती हूँ, दो और ये तीन। अब ये वाला कलर तीन फंदे बुनूंगी और इस फंदे से पांच फंदे बनाऊंगी। ये पांच फंदे हो गया और फिर इससे तीन फंदे बनाऊंगी। अब यहाँ पर चेंज हो गया। अच्छा, ये जो लाल वाला बनाई थी तीन फंदे, अब उसको पांच फंदे कर देना है और जो हरा बनाई थी उसको तीन फंदे कर देना है। इतना ही में रिपीट करते जाना है। लाल वाला पांच फंदे और हरा वाला तीन फंदे। ये मेरा उल्टा साइड कंप्लीट हो चुका है। मैं सीधी साइड में आ चुकी हूँ। सीधी साइड में देखिए क्या करना है। ग्राफ के डिजाइन में हर लाइन में हर सिलाई में फंदे को कम ज़्यादा करना पड़ता है। तो अब देखिए सीधी साइड से यहाँ से अब दो फंदे लाल बुनेंगे, दो, और यहाँ पर एक फंदे हरा से बुनेंगे और फिर यहाँ पर देखिए दो फंदे लाल से बुनेंगे। अब यहाँ पर तीन फंदे हरा बुनेंगे।
और दो फंदे लाल बनाएँगे, एक फंदे हरा बुनेंगे, फिर दो फंदे लाल बनाएँगे और तीन फंदे हरा बनाएँगे, दो फंदे लाल बनाएँगे। अब ये देखिए ऐसे ही रिपीट करते जाना है। यहाँ लाल वाला के बीच में तीन फंदे बनाना है, यहाँ दो फंदे लाल और एक फंदे बीच में ये हरा और इस साइड में दो फंदे लाल। यहाँ पर जैसे देखिए दो फंदे लाल, एक फंदे यहाँ पर हरा होगा और दो फंदे लाल और तीन फंदे फिर यहाँ पर हरा। ऐसे ही रिपीट करते जाना है, सीधी साइड को ऐसे रिपीट करते हुए कंप्लीट करना है। देखिए सीधी साइड से कंप्लीट हो चुका है, उल्टे साइड से बनाते हैं फिर कैसे बनाना है। अब उल्टे साइड से देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमें तीन फंदे लाल से बुनना है। ये जो बीच वाला फंदा है, ये वाला, ये हरा वाला और दो लाल वाला, इस फंदे को लाल से बुनेंगे और ये तीन फंदे हरा से बुनेंगे, फिर यहाँ का तीन फंदे लाल से बुनेंगे। तो यहाँ से शुरू करते हैं। आगे ये लाल वाला फंदे को उतार लेती हूँ और इस फंदे को तीन फंदे यहाँ पर लाल से बनाती हूँ। और फिर यहाँ पर देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पांच फंदे फिर लाल हरा से बुन ले और तीन फंदे लाल से बनाऊंगी, दो, तीन, और फिर पांच फंदे हरा। इसी तरह से उल्टे साइड का कंप्लीट कर लेना है, रिपीट करते हुए इसी फंदे के साथ पांच फंदे हरा और तीन फंदे लाल। देखिए मैंने उल्टा साइड भी बुनकर कंप्लीट कर ली हूँ और ये मेरा नीचे का फूल ये तैयार हो चुका है। अब यहाँ से ये लाल वाले फंदे को काम नहीं है, अब लाल वाला फंदे को यहाँ से निकाल देंगे और सारे के सारे फंदे हरा से बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। यहाँ पर मैंने चार सिलाई हरा वाला से बुनकर कंप्लीट करूँगी, एक सिलाई सीधी तरफ से, फिर उल्टा और फिर सीधा और फिर उल्टा। जब सीधी तरफ से आऊँगी चौथे सिलाई बुनकर पांचवें सिलाई में तो आगे का फिर डिजाइन बनाऊंगी। पहले ही सारे फंदे को सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेते हैं एक ही कलर से। देखिए मैंने ये सिंपल सा सादा बुनकर कंप्लीट कर चुकी हूँ। दो लाइन मैंने हरा वाला से बुनी हूँ और चार सिलाई मैंने पीला वाला से बनाई हूँ। अब पीला वाला मैं हरा वाला से ग्राफ डालूंगी। चलिए शुरू करते हैं इसका Graph Design. तो अब Graph Design डालने के लिए यहाँ देखिए पहले मैंने यहाँ पर पांच फंदे पीला वाला से बना लेती हूँ।
दो, और इसको लेते चलती हूँ वहाँ में तीन, चार, पाँच, ये पाँच फंदे हो गया। और उसके बाद पाँच फंदे के बाद मैंने यहाँ पर एक फंदे हरा वाला से बनाऊँगी। पाँच फंदे पीला बनाने के बाद एक हरा से बनाए और यहाँ पर मैंने अब सात फंदे पीला बनाऊँगी। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। और यहाँ पर एक फंदे हो गया हरा वाला से तीन तीन छः एक सात। सात फंदे पीला बनाना है और एक फंदे हरा बनाना है। फिर यहाँ पर सात फंदे पीला बनाना है। एक, दो, तीन, चार और इसको यहाँ से पास में लेते जाना है ऐसे लपेटते हुए। पाँच, छः, सात। और ये देखिए मैंने हरा वाला फंदे को इसमें लपेटते हुए इसलिए लेकर आई हूँ कि ज़्यादा नीचे से लंबा लंबा नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये उंगली में फंस जाता है और डिज़ाइन बिगड़ जाता है। इसलिए मैंने यहाँ पर इसको पार करते हुए धागे को पास में लाई हूँ। तीन तीन छः एक सात। और फिर एक फंदे मैंने यहाँ पर हरा से बुनूँगी। ऐसे ही रिपीट करते जाना है सीधी साइड से और उल्टी साइड से भी सेम फंदे बुनना है। सीधी साइड से जैसे मैंने सात फंदे पीला वाला बनाई हूँ और एक फंदे हरा वाला बनाई हूँ, उसी तरह से उल्टे साइड में भी सात फंदे पीला वाला और एक फंदे हरा वाला बुनकर कंप्लीट करना है। ये देखिए मैंने सीधी तरफ़ से उल्टी तरफ़ से दोनों साइड से कंप्लीट कर चुकी हूँ। ये मेरा दो लाइन दो सिलाई मैंने बनाई हूँ। ये देखिए दो सिलाई बना है सीधे तरफ़ से और उल्टा तरफ़ से। इसमें जो भी डिज़ाइन बनाना है दो सिलाई बनाना है। सीधी साइड से शुरू करेंगे और उल्टे साइड से इसको बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो अब चलिए आगे का लाइन बनाते हैं। आगे का लाइन बनाने के लिए इस फंदे को पहले उतारती हूँ और अब यहाँ पर हरा वाला के पास तीन फंदे हरा वाला बनाना है। ऐसे देखिए एक, दो, ये तीन। तीन फंदे हरा वाला से बनाना है और पांच फंदे पीला से बनाएँगे। तीन, चार, पाँच। फिर यहाँ पर तीन फंदे हरा बनाएँगे, ये दो, तीन और पांच फंदे पीला बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और तीन फंदे हरा बनाएँगे। ऐसे ही सारे फंदे को कंप्लीट करना है। सीधे तरफ़ से कंप्लीट करते हुए उल्टी साइड से भी कंप्लीट कर लेना है। इतना ही फंदा का जितना फंदा का इधर बनाए हैं, तीन फंदे हरा और पांच फंदे पीला, सीधा और उल्टा दोनों साइड से बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। अब चलिए आगे इस लाइन में अब इस लाइन में बनाने के लिए हरा वाला पाँच फंदे हो जाएगा और ये पीला वाला तीन फंदे हो जाएगा। तो चलिए हरा वाला पाँच फंदे कर लेते हैं। दो, तीन, चार, पाँच। और जो पीला वाला बनाना है उसको तीन फंदे बनाएँगे। एक, दो, तीन। एक, दो, तीन, चार, पाँच। ऐसे ही रिपीट करते जाएँगे। हरा वाला पाँच फंदे बनाएँगे और पीला वाला तीन फंदे और सीधी साइड से बनाकर उल्टी साइड में भी बनाएँगे। सेम फंदे बनाकर कंप्लीट करते हैं। अब अगला भाग बनाते हैं। चलिए अब यहाँ से पीला वाले फंदे को उतार कर तीन फंदे पीला बुन लेंगे। अब यहाँ पर दो फंदे हरा बुनेंगे, एक फंदे पीला बनाएँगे, दो फंदे फिर हरा बनाएँगे, एक फंदे यहाँ तीन फंदे पीला बनाएँगे, फिर यहाँ पर दो फंदे हरा और बीच में एक फंदे पीला, दो फंदे हरा, तीन फंदे पीला। ऐसे ही रिपीट करते जाना है। दो फंदे हरा इसमें और बीच में एक पीला और दो किनारे में भी फिर हरा। और पीला वाला की जगह पर तीन फंदे पीला पहले से बुनी हूँ, इस बार भी तीन फंदे बुनना है। इसी तरह से रिपीट करते जाते हैं सीधी तरफ से और उल्टा तरफ से भी। इस बार में अब यहाँ से तीन फंदे हरा वाला बनाएँगे। ये चार फंदे पीला वाला बनाने के बाद एक, दो, तीन, तीन फंदे हरा वाला बनाएँगे और पांच फंदे पीला बनाएँगे। तीन, चार, पाँच। फिर तीन फंदे हरा बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, दो, तीन, चार, पाँच। अब यहाँ पर तीन फंदे हरा वाला बनाएँगे और पांच फंदे पीला वाला बनाते हुए रिपीट करते हैं सीधी तरफ से और उल्टी तरफ दोनों साइड से। अब ये देखिए दोस्तों, अब यहाँ पर एक फंदे, इसमें एक फंदे हरा बुनेंगे और उसके बाद दो फंदे ये वाला ग्रीन बुन, सॉरी ये पीला बुनेंगे और इसमें एक फंदे, एक फंदे यहाँ पर हरा बना देंगे। इसमें एक हरा, और तीन फंदे ये पीला और एक हरा और तीन फंदे पीला और यहाँ पर एक हरा बनेगा। यहाँ पर एक फंदे हरा बनाएँगे और तीन फंदे पीला बनाएँगे। फिर एक फंदे यहाँ पर हरा बनाएँगे और तीन फंदे पीला बुनेंगे। ये तीन फंदे हो गया और एक फंदे हरा बनाते हैं। ऐसे ही सारे फंदे को अब रिपीट करना है। तीन फंदे पीला और एक फंदे हरा, तीन फंदे पीला, एक फंदे हरा। ऐसे बुनते हुए सीधी साइड से और सीधी साइड से केवल ये बुनना है, उल्टी साइड से इसका डिजाइन अलग होगा। ये सीधी तरफ से ही अब कंप्लीट हो चुका है। उल्टे साइड से देखिए कैसे बनाना है। उल्टी साइड से बनाने के लिए इधर का सारे फंदे पीला बनाएंगे, ये हरा वाला भी पीला ही बुन लेंगे और ये जो हरा वाला है इसको हरा से ही बनाएंगे और इधर का ये सारे फंदा पीला बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात फंदे यहाँ पर पीला बुनेंगे और एक फंदे हरा बुनेंगे। इसी तरह से रिपीट करते जाना है। इधर से देखिए जो इस लाइन वाला ये हरा वाला फंदा है इसको बुनना है और ये वाला हरा फंदा को इसको नहीं बुनना है, इसको पीला बुन देना है। इसी को बस कंप्लीट करते जाना है उल्टी साइड से। अब इधर देखिए, इधर का फंदा है ग्रीन वाला, तीन फंदे बुनेंगे। ये तीन फंदे हो गया और ये पांच फंदे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और फिर इसको तीन फंदे बनाएंगे, दो, तीन, एक, दो, तीन, चार, पाँच और इसको रिपीट करते जाएंगे सीधी तरफ से और उल्टे साइड से भी उतना ही फंदा बनाएंगे।
एक, दो, तीन, चार, पाँच। ऐसे ही बनाकर इस वाली फंदे को कंप्लीट कर लेते हैं। सॉरी, और उल्टा साइड से इसका कलर चेंज, डिज़ाइन चेंज हो जाएगा। तो सीधी तरफ़ से ही केवल बनाकर कंप्लीट करते हैं। अब देखिए, सीधी तरफ़ से मैंने कंप्लीट कर चुकी हूँ और उल्टा साइड से अब क्या करना है, ये जो मेरा दो, एक हरा वाला एक पीला वाला, इसको अब हरा वाला से बनाएँगे और बीच में एक पीला देंगे। इधर का ये तीन फंदे मैंने पीला बुन रही हूँ। एक, दो, तीन, चार। ये चार फंदे मैंने पीला बनाई हूँ और इस अब दो फंदे यहाँ पर हरा बना रही हूँ और एक फंदे पीला, दो फंदे हरा और बीच में फिर एक, दो, तीन फंदे पीला, दो फंदे हरा, एक फंदे पीला और दो फंदे हरा, तीन फंदे पीला। ऐसे ही बनाते हुए कंप्लीट करना है सारे फंदे को उल्टे तरफ़ से। अब इस बार में इधर का सारे फंदे को हरा से बुनना है। और बीच में तीन फंदे पीला से बनाएँगे। एक, दो, तीन। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे हरा से बनाएँगे, तीन फंदे पीला से बनाएँगे। एक, दो, तीन। एक, दो, तीन, चार, पाँच। ऐसे रिपीट करते जाएँगे सीधी तरफ़ से सारे फंदों में पाँच फंदे हरा और तीन फंदे पीला। अब देखिए दोस्तों, अब क्या करना है, अब यहाँ पर ये जो तीन फंदा है इसको हरा कलर से बनाएँगे और इधर का दो फंदे पीला से बनाएँगे और एक बीच फंदा छोड़कर इधर का दो फंदा पीला से बनाएँगे और ये चार फंदे हरा से ही बुनेंगे। तो इसको बनाते हैं। ये देखिए चार फंदे मैंने हरा से बुन लिए और इसमें बीच में दो फंदे पीला से बुनेंगे और ये जो बीच का एक फंदा है इसमें मैंने एक दूसरा कलर डालना है।
इसमें मैं लाल कलर डाल रही हूँ बस एक फंदे के लिए। और यहाँ पर देखिए दो फंदे पीला बनाई हूँ और इसके बाद यहाँ पर हरा बनाएंगे। हरा यहाँ पर तीन फंदे बनाना है। फिर उसके बाद दो फंदे पीला बनाएंगे। एक फंदे इसी में लाल बुन देंगे और दो फंदे पीला बनाएंगे। फिर इसके बाद यहाँ पर तीन फंदे हरा बुनेंगे, दो फंदे पीला बुनेंगे और एक लाल बनाएंगे। इसी तरह से रिपीट करते जाना है। ये जो बीच वाला फंदा है इसमें एक एक लाल डालना है और ये देखिए तीन फंदे हरा और दो दो फंदे पीला, पीला वाला के बीच में लाल बनाना है। अब यहाँ पर हरा वाला का फंदा बढ़ जाएगा, यहाँ पर चार फंदा हो गया और तीन फंदा पीला हो जाएगा। यहाँ पर पांच फंदा हरा होगा, पांच। और तीन फंदा हरा पीला बुनेंगे। यहाँ पर पांच फंदे हरा बुनेंगे और तीन फंदे पीला। इसे बुनते हुए सीधी साइड से कंप्लीट कर लेते हैं। उल्टी साइड से देखिए अब आगे का डिजाइन, एक फंदा हरा बुनेंगे। अब यहाँ पर तीन फंदे पीला बुनेंगे, दो फंदे हरा बुनेंगे, एक फंदे पीला, दो हरा और यहाँ पर तीन पीला। फिर यहाँ पर दो हरा, एक पीला। ऐसे ही रिपीट करना है।
तीन पीला और दो हरा, एक पीला। ये देखिए, इस सीधी साइड से देखिए, ये जो मेरा यहाँ पर जो पहले से तीन पीला था वहाँ एक पीला हो गया, दोनों साइड से दो हरा हो गया और ये जो हरा था उसके ऊपर तीन पीला हो गया। इसी तरह से उल्टा का फंदा कंप्लीट करते हैं। अब सीधी साइड में देखिए, इधर से पहले पीला बना रही हूँ। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर तीन फंदे हरा से बनाएंगे और पांच फंदे पीला से बनाएंगे। ग्राफ में दोस्तों हर सिलाई पर ध्यान देना पड़ता है, हर सिलाई पर कितना फंदा कहाँ डाला हुआ है, इसलिए आप ध्यान से देखिएगा। एक, दो, तीन। अब यहाँ पर तीन फंदे हरा और पांच फंदे पीला हो जाएगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच। ऐसे देखिए, ये जो यहाँ पर पहले से एक फंदा पीला था वहाँ पर ये तीन फंदे हरा हो गया और ये जो तीन फंदे पीला था वहाँ पर पांच फंदे पीला हो गया। इसी तरह से सीधी तरफ से कंप्लीट करते हैं, तीन फंदे हरा बुनते हुए। अब यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर भी इसका फंदा चेंज होगा। यहाँ पर दो फंदे पीला बनाती हूँ और बीच में एक फंदे हरा से बुनूंगी। और यहाँ पर तीन फंदे पीला बनाना है। ये जो बीच वाला फंदा है इसी पर एक हरा बनाएंगे ऐसे, और फिर इसके बाद तीन फंदे पीला बुनेंगे, एक फंदे इसमें हरा बुनेंगे, तीन फंदे पीला। अब यही रिपीट करते जाना है उल्टे साइड से, तीन फंदे पीला और एक फंदे हरा। ये देखिए, ये जो बीच वाला लाइन है, यहाँ से जो ये वाला डिजाइन बना है इसके साइज से यहाँ पर ये बनाना है। अब ये देखिए दोस्तों, जो ये वाला डिजाइन है नीचे से जो ऊपर गया था, ये सेम डिजाइन यही वाला ऊपर यहाँ पर अब बनाएंगे इस, इस जगह पर। चलिए यहाँ पर अब शुरू करते हैं। यहाँ पर पहले मैंने सारे फंदे को पीला से भी बुनेंगे।
एक, दो, तीन, चार, पाँच। और एक फंदे यहाँ पर, सॉरी यहाँ पर एक नहीं, यहाँ पर मुझे तीन फंदे हरा बुनना है। तीन फंदे यहाँ पर हरा बुनना है। और उसके बाद पांच फंदे पीला बुनेंगे। दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे पीला बुनेंगे और फिर यहाँ पर तीन फंदे हरा से बनाएंगे। एक, दो, तीन। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे पीला और तीन फंदे हरा से बुनते हुए सीधी साइड कंप्लीट करेंगे और उल्टी साइड में भी उतना ही बनाएंगे जितना फंदा ये आगे से बनाई हूँ उतना ही अब उल्टी साइड में भी बनाएंगे। दोनों साइड से बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। अब देखिए सीधी साइड से, अब सीधी साइड से यहाँ से एक फंदा ज़्यादा हरा वाला हो जाएगा। अब तीन फंदा पीला वाला हो जाएगा। एक, दो, तीन। और हरा वाला यहाँ पर पांच फंदे बुनेंगे। दो, तीन, चार, पाँच। ये पांच फंदा हो गया। सॉरी, इसमें एक फंदा और पीला डालना है। यहाँ पर, यहाँ पर एक पीला डालेंगे, जो ये वाला डिजाइन में डाले हैं यहाँ पर भी एक फंदे डालेंगे। और यहाँ पर दो हरा हो गया और तीन पीला। फिर यहाँ पर दो हरा बुनेंगे, एक पीला, दो हरा, तीन पीला। अब देखिए सीधी साइड से ये जो पांच फंदे हैं, ये वाला पांच फंदे ये हरा बुनेंगे और तीन फंदे ये पीला बुनेंगे। इसी तरह से बुनते हुए सीधी तरफ से और उल्टी तरफ से कंप्लीट कर लेते हैं। ये पांच फंदे हरा, देखिए एक बार दिखा देती हूँ।
ये सेम फंदे इस साइड से भी बुनना है। एक, दो, तीन, ये तीन फंदे पीला हो गया और पांच फंदे हरा। एक, दो, तीन, चार, पाँच और उसके बाद ये तीन फंदे पीला। इसी तरह से सीधे तरफ से कंप्लीट करना है और उल्टे साइड से भी कंप्लीट कर लेना है। कंप्लीट कर लेते हैं पहले। अब इस बार में देखिए यहाँ पर ये वाला भी हरा बुनेंगे, दो फंदे, और उसके बाद यहाँ पर पांच फंदे पीला बुनेंगे और तीन फंदे हरा बुनेंगे। पांच फंदे पीला और तीन फंदे हरा। ऐसे बुनते हुए सीधी तरफ से और उल्टी तरफ से दोनों साइड से कंप्लीट करेंगे। अब इस बार में देखिए यहाँ पर ये जो तीन फंदे हैं उसके बीच में एक फंदे हरा होगा और बाकी ये सब फंदे, ये सब फंदे पीला बनाएंगे। इसमें एक हरा बनाएंगे और एक यहाँ पर हरा बनाएंगे। चलिए बनाते हैं। यहाँ पर इस फंदे को पीला बुनना है और एक फंदे हरा बुनेंगे। और तीन फंदे पीला बनाएंगे, एक फंदे हरा बनाएंगे। इसमें तीन फंदे पीला और एक फंदे हरा। इस वाली लाइन पर एक एक फंदे अभी हरा बनाते जाएंगे। और ये बाकी इधर का तीन फंदे पीला। ऐसे ही सीधी तरफ से कंप्लीट कर लेंगे। उल्टे साइड से भी सेम प्रोसेस है, उल्टे साइड से भी जितना फंदा इधर से है उतना फंदा पीछे से भी बनाते जाएंगे। देखिए इसी तरह से मेरा ये सारा ग्राफ का डिज़ाइन आज कंप्लीट हो चुका है। आगे आप इस डिज़ाइन का sweater ज़रूर बनाइए। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि मेरा ये ग्राफ का डिज़ाइन आपको कैसा लगा। Thank you.